केड़ केम टुटोरियल में आपका स्वागत है आज हम देखेंगे sketch driven pattern क्या होता है उसे किस तरह use करते हैं और किस तरह draw करते हैं हमने यह pattern अपने last lecture में create किया था curve pattern की मदद से अब हम देखते है sketch driven pattern क्या होता है यह है sketch driven pattern तो चलो पहले इसके लिए हम कुछ points बनाते हैं sketch driven में हम point select करते हैं point की मदद से हम कोई भी pattern बनाते हैं तो पहले हम surface select करके sketch करेंगे उसके बाद यहां sketch में point है sketch or point point select कीजिए अब आप point select कीजिए किसी भी place पे जहां आपको suitable लगे ओके अब हमने यह points select कर लिए अब हमारा pattern इसी point पर बनेगा तो sketch से exit कीजिए अब हम exit आ गए फीचर में जाके menu drop down कीजिए और sketch pattern driven pattern select कीजिए यह देखिए हमने जैसे ही select किया यह sketch 9 यह points select हो गए automatically आप चाहे तो यहां से भी select कर सकते हैं point तो हमने already select कर लिया उसके बाद हम feature to pattern अब हमें क्या pattern करना है circle या rectangle हम देखेंगे rectangle किस तरह pattern होता है तो यह rectangle जो है select करेंगे एक्स्टूट कट यह देखिए जैसे ही हमने rectangle select किया सारे rectangle उस point के center में जाके बैठ गए अब जैसे ही हम click करेंगे वहाँ pattern ready हो जाएगा select okay यह देखिए सारे point पे एक pattern तयार हो गया इसे कहते है sketch driven pattern यह बहुत ही important और useful tool है हम इसका use आगे देखेंगे उमीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा इसे like करना और share करना ना भूलिए